Hello friends, welcome back to mybeautytips channel. तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि आपके हाथ पैरों पर बहुत सारा कालापन है। चेहरा तो आपका गोरा है, लेकिन आपके हाथ पैर जो है काले हैं और बहुत बेकार लगते हैं, आपको खुद को भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो आज मैं बहुत ही बेहतरीन सा पैक बताऊंगी। इसका यूज़ करने से हफ्ते भर में ही आपके हाथों पैरों का रंग गोरा हो जाएगा, साथ ही साथ स्किन में चमक आ जाएगी। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सिंपली इसको बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना है इसमें दही। दही आपके घर में खट्टा दही होना चाहिए, जो आपके घर में स्टोर किया हुआ रखा है, खट्टा दही हो गया है तो आप उसको यूज़ कीजिए। और तो वो खाने के काम में भी नहीं आता है, लेकिन आप इसको अपने हाथों पैरों पर अप्लाई कर सकते हैं। तो दो चम्मच हमने लेना है खट्टा दही और इसमें हम लेंगे एक चम्मच बेसन। बहुत ही अच्छा होता है बेसन हमारी त्वचा के लिए। और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। हम इसमें जो भी चीज़ें ऐड करेंगे वो बहुत ही आसानी से आपको आपके किचन में मिल जाएंगी और जिससे कि आप अपने हाथों पैरों को सुंदर गोरा बना सकते हैं। तो अब आपको इसमें लेना है वन पिंच हल्दी। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है हल्दी हमारी त्वचा के रंग को निखारने के लिए। उस पर बहुत सारी टैनिंग, गंदगी, मैल जमा हो गई है, उसको रिमूव करने के लिए। तो देखिए हमारी तीन चीज़ें इसमें हो गई हैं, तीनों ही आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगी। और इसके बाद में हमें लास्ट में इसमें क्या लेना है, लेमन लेना है, जो विटामिन सी का भंडार होता है। इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, स्किन को बहुत ही ज़्यादा नेचुरली फेयर बनाता है। तो आधे नींबू का सारा रस हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस अब क्या है, हमारा पैक बिल्कुल रेडी हो गया है। इसको लगाना देख लेते हैं, ये तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। पैक को हमने बना लिया है, लेकिन लगाना आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए ताकि आपको बढ़िया तरीके से फुल रिजल्ट मिल सके। तो इसको बना लिया है, अब इसको अप्लाई करते हैं। तो इसको अप्लाई करने के लिए आपको लेना है अपने हाथ, अपने फेस पे लग, हाथों पे, पैरों पे लगाना है इसको। आप चाहें तो इसको अपने फेस पे भी लगा सकते हैं। ये फेस के लिए भी बहुत इफ़ेक्टिव है, क्योंकि इसमें जो भी चीज़ें हमने मिलाई हैं बहुत अच्छी हैं। आप इसको अपने लगा के रखिए हाथों पैरों पे, आपको स्क्रब नहीं करना है, लगा के रखना है पंद्रह से बीस मिनट या फिर आप आधा घंटा भी आपको लग सकता है। ये अच्छे से ड्राई होना चाहिए, नाइन्टी परसेंट ये ड्राई हो जाए तब आपको इसको इस तरीके से रगड़ते हुए, रफ करते हुए हटाना है। इससे क्या होगा, आप जब इसको रफ करते हुए हटाएंगे तो आपकी जो हाथों पैर पर गंदगी है, मैल है, वो सारी रिमूव हो जाएगी और स्किन एकदम से फेयर हो जाएगी। तो ये बहुत ही कमाल का टिप्स है, आप इसको अपने हाथों पैरों पर अप्लाई कीजिए और अपने हाथों पैरों को सुंदर गोरा बनाइए।